Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो है आपका सड़सठवीं बीपीएससी का 30 सितंबर का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके सड़सठवीं बीपीएससी के एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बीपीएससी से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि भारत के किस राज्य में पंचायती व्यवस्था नहीं है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत के टोटल तीन राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में जो है आपके पंचायती व्यवस्था नहीं है। और वो तीन राज्य कौन-कौन से हैं, तो एक जो आपका है मेघालय, सेकंड आपका नागालैंड और थर्ड जो आपका मिजोरम। ये तीन राज्य में जो है पंचायती व्यवस्था नहीं है। और एक केंद्र शासित प्रदेश की बात कर ले तो दिल्ली में जो आपका पंचायती व्यवस्था नहीं है। तो ऑप्शन ई एक से ज़्यादा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन ई करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्रत्येक राज्य में लोकसभा की सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है। इस परिसीमन को किस वर्ष तक रोक दिया गया है? तो देखिए परिसीमन को जो है ये 2026 तक इसे रोक दिया गया है, तो 2026 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सर्वोच्च न्यायालय, तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय जो होता है ये आपका संविधान का अंतिम विवेचक होता है। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय जो होता है वो सबसे वरिष्ठ संवैधानिक न्यायालय होता है और मानव अधिकारों का जो है ये संरक्षक भी होता है। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन ई जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए राज्य सरकार प्रत्येक पाँच वर्षों में जो है क्या गठित करती है। तो देखिए समीक्षा के लिए राज्य सरकार प्रत्येक पाँच वर्षों में जो है ये वित्त आयोग जो है वो गठित करता है, तो वित्त आयोग आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सामुदायिक विकास का उद्देश्य क्या है। तो देखिए सामुदायिक विकास का जो मुख्य उद्देश्य होता है ना, वो आपको लोगों को जागरूक करना और उनके समुदायों की वृद्धि और सुधार के लिए उनकी क्षमताओं का जो है निर्माण करना, ये जो आपका सामुदायिक विकास का मुख्य उद्देश्य होता है। तो कहीं पे आपका ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो ऑप्शन ई आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2022 के भारत के सोलहवें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में जो है ये कितने सदस्य हैं। तो देखिए सोलहवें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल के सदस्य की बात कर ले तो राज्यसभा में आपके टोटल 245 निर्वाचित सदस्य थे और लोकसभा में आपके जो है पाँच जो है वो सदस्य थे। तो टोटल है जब ऐड करोगे तो यानी 788 जो है वो सदस्य थे। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत का राष्ट्रपति कितनी बार जो है पुनः चुनाव के लिए पात्र होता है। तो देखिए भारत का राष्ट्रपति जो है कितनी भी बार जो है वो पुनः चुनाव के लिए जो है वो पात्र होता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि लोकसभा में सामान्यतः ये जो है कितने सत्र होते हैं। तो देखिए लोकसभा में सामान्यतः जो है ये आपके तीन सत्र होते हैं और वो तीन सत्र कौन कौन सा होता है, तो पहला आपका बजट सेशन होता है, सेकंड आपका मानसून सेशन होता है और थर्ड आपका विंटर सेशन होता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे। तो देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के जो अध्यक्ष थे ना ये आपके श्री एम सी सेतलवाड़ थे। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारत में यदि एक राज्य एक चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संशोधन की जो है वो आवश्यकता होगी। तो देखिए भारत में यदि एक राज्य एक चुनाव लागू किया जाता है ना तो अनुच्छेद 172 में जो है वो आपका संशोधन की आवश्यकता होगी। तो अनुच्छेद 172 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वस्तु वर्गीकरण और समूहों के अनुसार विश्वव्यापी निर्यातों में भारत का हिस्सा वर्ष 2018 में जो है ये कितना परसेंट था। तो 2018 की बात कर ले तो ये 1.7 परसेंट था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि चतुर्थ अग्रिम अनु अनुमान के अनुसार वर्ष 2020-21 में भारत में गेहूं का कुल उत्पादन कितना था। तो देखिए 2020-21 में भारत का जो गेहूं का कुल उत्पादन था ना ये आपका 109.5 मिलियन टन था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि जीवंत ग्राम कार्यक्रम के संबंध में सही कथन को जो है चयन करना था। तो देखिए ये जो आपका जीवंत ग्राम कार्यक्रम है ना ये उत्तरी सीमा पर सीमावर्ती गांव के विकास के लिए जो है ये आपका कार्यक्रम जो वो चलाया गया था। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अकॉर्डिंग गलत कथन को जो आपको चुनना था। तो देखिए बिहार के तृतीय क्षेत्र में 8.5 परसेंट की जो है उच्चतम दर से बढ़ा था। तो ये जो आपका कथन है वो सही दिया हुआ। सेकंड जो स्टेटमेंट दिया था कि बिहार में प्राथमिक क्षेत्र में 2.8 प्रतिशत की दर से जो है वृद्धि हुई थी। तो ये जो कथन था ना ये आपके बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अकॉर्डिंग ये जो आपका गलत कथन दिया गया था, क्योंकि बिहार के प्राथमिक क्षेत्र में 2.3 प्रतिशत की दर से जो है वो वृद्धि हुई थी। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया था शहरीकरण के बढ़ते स्तर के अनुसार बिहार के निम्न जिलों का जो है सही क्रम आपको चुनना था। तो देखिए शहरीकरण के बढ़ते स्तर के अनुसार सबसे पहला जो आपका बढ़ते क्रम में आएगा वो आपका नालंदा जिला आएगा, सेकंड में आपका मुंगेर जिला आएगा और थर्ड में आपका पटना आएगा। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी मारा उनका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटा बिहार के जीएसडीपी का कितना परसेंट होने का जो है अनुमान लगाया गया था। तो देखिए बात कर ले वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए राजकोषीय घाटा बिहार का जीडीपी का जो है ये 3.47 परसेंट का जो है अनुमान लगाया गया है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वह विकल्प को चुनना था जो बिहार की सात निश्चय भाग टू योजना का जो है एक हिस्सा नहीं है। तो देखिए ये जो आपका सभी के लिए वायु मार्ग, ये जो है ना, ये बिहार की सात निश्चय भाग टू योजना का जो हिस्सा नहीं है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि प्रति व्यक्ति आय के अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में जो है बिहार राज्य के जिलों का सही क्रम चुनना था, यानी पर कैपिटा इनकम में डिसेंडिंग ऑर्डर में जो बिहार राज्य का जिलों का जो सही क्रम होगा ना, सबसे पहले तो आपका नवादा जिला आएगा, उसके बाद आपका किशनगंज आएगा, उसके बाद पूर्वी चंपारण आएगा, उसके बाद अररिया आएगा, उसके बाद शिवहर आएगा, क्योंकि सबसे कम जो प्रति व्यक्ति आय रहा था ना वो शिवहर जिले का रहा था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एनएसओ के अड़सठवें दौर के आधार पर गरीबी अनुमान के बारे में कौन सा कथन जो है वो आपका सत्य दिया गया है या फिर सत्य नहीं दिया गया, ये पूछा गया है। तो देखिए ये जो आपका फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है, तो ऑप्शन ई मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन ई आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्न में से कौन सा भारत में सूक्ष्म उद्यम को आंशिक रूप से जो है परिभाषित करता है। तो देखिए सूक्ष्म रूप से जो आंशिक परिभाषित करता है ना, ये संयंत्र और मशीनरी या उपकरणों में एक करोड़ से अधिक निवेश नहीं, ये जो आपका परिभाषित करता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में निम्न में से कौन सा कथन जो है वो आपका गलत दिया गया है। तो देखिए ऑप्शन डी कुओं का निर्माण, ये जो आपका है ना प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में आपका कथन जो है वो गलत दिया गया है। तो ऑप्शन डी कुओं का निर्माण आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भंडारी समिति ये जो है किससे संबंधित है। तो देखिए ये जो आपका भंडारी समिति है ना, ये क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के पुनर्संरचना से संबंधित है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि राष्ट्रीय पेंशन योजना से संबंधित सही कथन जो आपको चुनना था। तो देखिए एनपीएस को पेंशन फंड नियामक और विकास प्राधिकरण द्वारा विनियमित किया जाता है। तो ये जो कथन था ना आपके राष्ट्रीय पेंशन योजना के बारे में जो है वो सही दिया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्न में से कौन सा भारत के बजट 2022-23 की प्राथमिकताओं में जो है सम्मिलित नहीं है। तो देखिए 2022-23 की प्राथमिकताओं में ये जो आपका विनिवेश था ना वो सम्मिलित नहीं किया गया था। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 बाईस में भारत में टैक्स जीडीपी का अनुपात जो है वो क्या था? तो देखिए भारत में टैक्स जीडीपी का जो अनुपात था ना, ये आपका 11.7 परसेंट था, यानी ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप का नया नाम जो है वो क्या दिया था? तो देखिए सुभाष चंद्र बोस के द्वारा निकोबार द्वीप का जो नया नाम है ना, ये स्वराज द्वीप दिया गया था। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि फरवरी 1922 ईस्वी में पुलिस चौकी में आग लगाने की घटना से संबंधित चौरी चौरा ये किस राज्य में है? तो देखिए चौरी चौरा के कारण ही जो है असहयोग आंदोलन जो है वो स्थगित कर दिया गया था और ये जो चौरी चौरा है ना, ये उत्तर प्रदेश राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि खुदीराम बोस ने किस स्थान पर जो है किंग्सफोर्ड की हत्या का जो है प्रयास किया था? तो देखिए किंग्सफोर्ड की हत्या का जो प्रयास है ना, खुदीराम बोस ने मुजफ्फरपुर में जो है किया था। तो मुजफ्फरपुर आपका करेक्ट आंसर होगा। आज़ाद दास्ता बिहार में किस आंदोलन के दौरान जो है ये सक्रिय रहा था? तो देखिए ये जो आपका आज़ाद दास्ता है ना, ये भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो है ये सक्रिय रहा था। तो भारत छोड़ो आंदोलन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 1946 ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार के मंत्रिमंडल में श्रम विभाग जो है ये किसे सौंपा गया था? तो 1946 में ये जो आपका श्रम विभाग जो है ये जगजीवन राम को जो है सौंपा गया था। तो जगजीवन राम आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 1942 ईस्वी में किस त्यौहार के अवसर पर जो है जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से जो है वो निकल भागे थे? तो देखिए जयप्रकाश नारायण जो है ये 8 नवंबर 1942 को जो है हजारीबाग जेल से निकल भागे थे और उस दिन जो आपका दीपावली का त्यौहार था, तो दीपावली आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति कब जो है वो चुना गया था? तो दिसंबर ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति जो है वो चुना गया था। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सीमांत गांधी के नाम से ये जो है कौन जाने जाते हैं? तो देखिए सीमांत गांधी के नाम से जो है ये अब्दुल गफ्फार खां को जाना जाता है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई लक्ष्मीबाई की जो मृत्यु है ना, ये कहाँ पर हुई थी? तो देखिए झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की जो मृत्यु है ये ग्वालियर में हुआ था। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि बंगाल विभाजन के विषय में किसने कहा था विभाजन हमारे ऊपर बम की तरह गिरेगा? तो ये जो कथन था ना, ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने कहा था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सरदार उधम सिंह ने ये जो है किसे मारा था? तो देखिए ये जो आपका जालियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने के लिए जो है 1940 में सरदार उधम सिंह ने जो है ये माइकल ओ डायर को जो है वो मारा था। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व जो है ये किसने किया था? तो ये वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। इनमें से कौन 1946 ईस्वी में जो है भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का एक सदस्य नहीं था? तो ये जो आपके रैमजे मैकडोनल्ड थे ना, ये जो आपके कैबिनेट मिशन का जो है एक सदस्य नहीं थे, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि प्रसिद्ध गांधी इरविन समझौता ये जो है किस वर्ष हुआ था, तो 5 मार्च 1931 को जो है गांधी इरविन समझौता हुआ था, तो 1931 आपका करेक्ट आंसर होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस सत्र में जो है पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव जो है वो पारित किया था, तो देखिए पूर्ण स्वराज की जो मांग है ना, ये आपका 1931 सॉरी 1929 ईस्वी के लाहौर अधिवेशन में जो है वो किया गया था, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। और उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की जो अध्यक्षता है ना, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था, ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आया था, आ, ये मैथ से आपके प्रश्न थे कि अनिल और सुमन मिलकर किसी काम को जो है बारह दिनों में कर सकते हैं, जिसे अनिल अकेला बीस दिनों में ही कर सकता है। यदि सुमन को अकेले यह काम करना पड़े तो वह जो है कितने दिन लेगा, तो ये जो आपके तीस दिन लेगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर। देखिए मैंने मैथ के क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। बयालीस का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना, वो आपका मैंने सॉल्व किया है, तो ऑप्शन बी जो है वो आपका ऑप्शन सिक्स आपका करेक्ट आंसर आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की बात कर ले तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन में जो आपका ऑप्शन ए जो आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 45 की बात कर ले तो क्वेश्चन नंबर 45 में जो है आपका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो ऑप्शन ए होगा, 30 किग्रा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 की बात कर ले तो क्वेश्चन नंबर 46 जो है आपका ऑप्शन ए 240 प्रति दर्जन आपका करेक्ट होगा। एक संत समझ समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 10 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर है, तो इसका परिमाप पूछा गया था, तो 47 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बावन सेंटीमीटर होगा, ऑप्शन डी आपका सही होगा। 48 की बात कर ले तो 48 को जो है मैंने सॉल्व नहीं किया, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग जो इसका आंसर होना चाहिए वो ऑप्शन ए होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 49 की बात कर ले तो क्वेश्चन नंबर 49 में जो आपका रीजनिंग से प्रश्न आया था तो पूर्वाह्न दस बजकर अड़तालीस मिनट आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 50 की बात कर ले तो पाँच और छः बजे के बीच किस समय घड़ी की दोनों सुइयां जो है एक साथ होगी, तो ये जो आपका कब होगा, तो पाँच बजकर सत्ताईस बटे तीन बटे ग्यारह मिनट में जो है वो एक साथ होगा, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अब हम लोग साइंस की बात कर लेते हैं तो उत्कृष्ट धातुओं के संदर्भ में निम्न वाक्यों पर विचार कीजिए। तो पहला जो आपका वाक्य दिया गया है कि उत्कृष्ट धातु प्रकृति में शुद्ध रूप से प्राप्त होता है, तो ये जो कथन है वो आपका सही दिया गया है। यूरेनियम एवं सीसा उत्कृष्ट धातु का सॉरी उत्कृष्ट धातु का उदाहरण है, तो ये भी जो आपका कथन है वो सही दिया हुआ है, तो ऑप्शन ई जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए, तो ये जो आपका कथन बेस्ड क्वेश्चन था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बायोगैस का निम्न में से कौन सा अवयव जो है वो प्रमुख होता है, तो देखिए बायोगैस में जो आपका कौन सा अवयव जो है वो प्रमुख होता है, तो ये मीथेन गैस होता है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्न में से किस रसायन के कारण पटाखा फूटने से जो है चमकदार लाल रंग दिखाई देता है, तो देखिए पटाखा फूटने से चमकदार जो लाल रंग दिखाई देता है ना, ये आपका स्ट्रॉन्शियम रसायन के कारण जो है वो दिखाई देता है, तो स्ट्रॉन्शियम आपका करेक्ट आंसर होगा। लवणता युक्त वातावरण प्रेमी पौधे को क्या कहते हैं? तो देखिए लवणता युक्त वातावरण प्रेमी पौधे को जो है ये आपका लवण अमृतोद्भिद, जिसे इंग्लिश में जो हेलोफाइट्स कहा जाता है, यानी ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। कवक पौधे में जो है क्या नहीं पाया जाता है? तो देखिए जैसा कि आपको पता है कि कवक में हरा वर्णक यानी क्लोरोफिल जो है वो नहीं होता है, और ये जो आपके इसलिए प्रकाश संश्लेषण में जो है असमर्थ होते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग जो इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए और ऑप्शन बी होना चाहिए, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण सूर्य की प्रकाश से ही होता है। तो ऑप्शन ई मेरे अकॉर्डिंग जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि परागण की सुपरिभाषा जो है आपसे पूछी गई। तो देखिए परागकण का जो सुपरिभाषा है वो परागकण का पराग केसर से कलोम छिद्र तक स्थानांतरित होने की क्रिया को जो है परागकण कहा जाता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि पौधे अपना पोषक तत्व मुख्यतः ये जो है किससे प्राप्त करते हैं? तो देखिए पौधे अपना जो पोषक तत्व है ना ये मुख्यतः सॉइल यानी मृदा से जो है वो प्राप्त करते हैं, तो मृदा आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि पाइन, फर, सुप्रेसिस, सेंडार, लार्च इस प्रकार से आपके दिए गए थे और ये बहुत भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं। ये सभी जो है वो क्या कहलाते? तो देखिए इसका आंसर मुझे नहीं पता है, जिस भी बच्चे को अगर इसका आंसर पता है वो कमेंट करके जो है ज़रूर बता दीजिएगा, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर 100% एक्यूरेट आंसर की का जो है वादा किया हूँ, इसलिए आपको सही उत्तर ही बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्न जोड़े में से कौन सा जोड़ा जो है वो सही सुमेलित है। तो देखिए ये जो आपका मलेरिया है ना, ये क्लोरोकिन, ये जो आपका सही सुमेलित किया गया है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लाल रक्त कणिका विहीन जंतु कौन सा होता है? तो ये आपका केचुआ होता है, ऑप्शन डी आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कार्बोहाइड्रेट से अपघटनोपरांत अंतिम रूप से क्या बनता है? तो कार्बोहाइड्रेट के अपनों अपना घटोपरांत जो है अंतिम रूप से क्या बनता है? तो ये ग्लूकोज बनता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अधिकतर जो एंजाइम होते हैं ये किसमें होते हैं? तो ये आपके प्रोटीन में होते हैं। ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किस वैज्ञानिक या फिर चिकित्सक ने जो है पहली बार टीकाकरण की शुरुआत की थी? तो देखिए पहली बार जो टीकाकरण की शुरुआत है ना ये आपका एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था, तो एडवर्ड जेनर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि वॉशिंग मशीन का कार्यकारी सिद्धांत जो ये क्या होता है? तो देखिए वॉशिंग मशीन का जो कार्यकारी सिद्धांत है ना ये आपका सेंट्रीफ्यूगेशन यानी अपकेंद्रण होता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। प्रकाश की गति निम्न में से किस माध्यम में जो है न्यूनतम होता है? तो देखिए प्रकाश की जो गति है ना ये आपका शीशा यानी ग्लास में जो है ये न्यूनतम होता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है? तो देखिए ये जो आपका स्पीड यानी गति जो होता है ना वो सदिश राशि नहीं है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा।
यदि धरती की घूमने की गति घूर्णन बढ़ा दी जाए तो भूमध्य रेखा पर पिंड का जो वजन है वो क्या होगा? तो देखिए भूमध्य रेखा पर पिंड का जो वजन है ना, या यानी घूमने की गति को बढ़ा दिया जाता है तो ये घट जाएगा, तो घट जाएगा आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि गति को सर्वप्रथम ये जो है किसने परिभाषित किया था? तो ये गैलीलियो के द्वारा जो है सबसे पहले परिभाषित किया गया था। किस नियम के अनुसार समान ताप और दाब पर सभी गैसों का जो निश्चित आयतन में अणुओं की जो संख्या होती है ना वो समान होता है? तो आवोगाद्रो का जो नियम है ना इसके अकॉर्डिंग समान ताप और दाब पर सभी गैसों को जो निश्चित आयतन में अणुओं की जो संख्या होती है ना वो समान होता है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि आपेक्षिता का जो सिद्धांत है ना इनमें से किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया था? तो देखिए थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो है ये आपके अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा जो है वो प्रस्तुत किया गया था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। एक संवाहक के तापक्रम परिवर्तन के कारण इसमें विभव परिवर्तन होता है, तो इस घटना को जो है वो क्या कहा जाता है? तो देखिए इस घटना को जो है ये थॉम्सन प्रवाह कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि आवर्धक कांच यानी मैग्नीफाइंग ग्लास में जो है किस प्रकार का लेंस प्रयोग किया जाता है? तो ये आपका कन्वेक्स लेंस यानी उत्तल लेंस का जो है प्रयोग किया जाता है। चुंबकत्व का अनुचुंबकीय यानी समचुंबकीय सिद्धांत निम्न में से जो है किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? तो देखिए चुंबकत्व का जो समचुंबकीय सिद्धांत जो है ये आपका किसके द्वारा, तो ये आपका प्लेटिनम के द्वारा जो है वो प्रदर्शित होता है। परमाणु में नाभिक में से जो है कौन सा मूलकण होते हैं? तो देखिए परमाणु के नाभिक में जो है आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है वो मूलकण होते हैं। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि जिस धातुकर्म प्रक्रिया के अंतर्गत धातु मिश्रित अवस्था में पाई जाती है वो क्या कहते हैं? तो उसे जो है प्रगलन कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, यानी स्मेल्टिंग कहा जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्न में से कौन से पीतल के घटक हैं? तो पीतल के जो घटक होते हैं वो आपके जस्ता एवं तांबा होते हैं। ऑप्शन सी आपका करेक्ट होगा। निम्न में से किसे अनबूझा चूना कहा जाता है? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी सी ए ओ एच टू को जो है अनबूझा चूना कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। जंग लोग आ, लगे लोहे में वजन में निम्न में से कौन सा परिवर्तन होता है? तो देखिए जंग लगे लोहे के वजन में ये जो आपका कौन सा परिवर्तन होता है? तो ये जो आपका लंबे समय तक जो है वो बढ़ता है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्न में से किसे जो है श्वेत धातु भी कहा जाता है? तो ये प्लेटिनम को जो है श्वेत धातु भी कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्न में से किस मंत्रालय या संगठन ने जो है यूथ इन इंडिया रिपोर्ट 2022 जो है वो जारी की है? तो देखिए यूथ इन इंडिया जो रिपोर्ट है ना ये 2022 में ये एम ओ एस पी I यानी सांख्यिकी और कार्यक्रम सॉरी कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा जो है ये जारी किया गया है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि खबरों में नजर आने वाली एलावेनिल क्लारियन, श्रेया अग्रवाल और रमिता ये जो है किस खेल से संबंधित है? तो देखिए इन सभी का जो संबंध है ना ये निशानेबाजी यानी शूटिंग से है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। हाल ही में अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय का प्रभार ये जो है किसे सौंपा गया है? तो ये स्मृति ईरानी को सौंपा गया है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति चुनाव के लिए जो है संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए के उम्मीदवार कौन थे? तो ये जो आपके यशवंत सिन्हा थे। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका आया था कि अपने उपन्यास टूम ऑफ सैंड यानी रेत समाधि के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाले ये जो है कौन है? तो ये गीतांजलि श्री को जो है रेत समाधि के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जो है वो दिया गया है। तो गीतांजलि श्री आपका करेक्ट आंसर होगा। बिहार के किसे 2022 में जो है दादा साहेब फाल्के भारतीय टेलीविज़न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 2022 में दादा साहेब फाल्के भारतीय टेलीविज़न पुरस्कार से जो है बिहार के दीप श्रेष्ठ को जो है वो सम्मानित किया गया है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। ऐसे ही इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे डाउट है, जिस भी बच्चे को अगर एग्जैक्ट आंसर पता वो कमेंट करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अकॉर्डिंग जो है ये आपका वर्तमान में राज्य में शहरीकरण का जो स्तर है ना वो कितने परसेंट है? तो वर्तमान में राज्य में शहरीकरण का स्तर की बात कर ले तो ये 15.3 परसेंट है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। बिहार में खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो देखिए हाल ही में बिहार के खादी के जो ब्रांड एम्बेसडर है ना ये मनोज तिवारी को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सीता माता की विश्व की सबसे लंबी मूर्ति जिसकी हाइट दो सौ इक्यावन मीटर है, इसका निर्माण बिहार के किस जिले में किया जाएगा? तो देखिए सीता माता का जो मंदिर है ना ये सीतामढ़ी जिले में किया जाएगा। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था सूची एक को सूची दो के साथ मिलान करना था, जहां पे सूची एक में आपके राज्य के रा, राज्यपाल के बारे में दिया हुआ था और सेकंड सूची में जो आपके राज्य के राज्यपाल का नाम दिया गया था। तो देखिए बिहार के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो ये श्री फागू चौहान है। बिहार के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ये आपके श्री संजय करोल है। बिहार के मुख्यमंत्री की बात कर ले तो ये नीतीश कुमार है। बिहार के मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है? तो मुख्य चुनाव अधिकारी श्री एच आर श्रीनिवास है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बिहार में ऑपरेशन प्रहार ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो आपका ऑपरेशन प्रहार है ना ये शराबबंदी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बिहार में ऋतिक आनंद ने जो है ब्राजील में आयोजित चौबीसवें समर डेफ बैडमिंटन ओलंपिक में भारत के लिए कौन सा पदक जीता है? तो ये बिहार के जो ऋतिक आनंद थे ना, ब्राज़ील में जो आयोजित चौबीसवें समर डेफ बैडमिंटन ओलंपिक में ये जो है स्वर्ण पदक जीते हैं। हाल ही में बिहार के किस स्थान पर जो है उत्तर भारत का पहला बर्ड रिंगिंग स्टेशन जो है वो खोला गया है? तो देखिए ये जो आपका बर्ड रिंगिंग स्टेशन है ना, ये बिहार के भागलपुर स्थान पर जो है वो खोला गया है। तो भागलपुर आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से किसने बिहार में जो है गिद्ध संरक्षण योजना शुरू की है? तो देखिए ये जो आपका वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है ना, इसके द्वारा गिद्ध संरक्षण योजना जो है वो शुरू किया गया है। तो 94 का आपका यहाँ पे एक करेक्ट आंसर होगा। सुनंदिनी कार्यक्रम ये जो आपका किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो आपका सुनंदिनी कार्यक्रम है ना, ये आपका जो है आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से संबंधित है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि जुलाई 2022 में किस देश के पूर्व पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे की चुनाव अभियान के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई थी? तो जैसा कि आपको बता दें 2021 में शिंजो आबे को जो है भारत का पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था और ये जो आपके जापान देश के जो है ये प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री थे। तो जापान आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बहुभाषावाद पर एक भारत प्रायो, प्रायोजित प्रस्ताव अपनाया है, जिससे पहली बार किस भाषा का उल्लेख किया गया है? तो इसमें जो आपका हिंदी भाषा का उल्लेख किया गया है। यूक्रेन में रूस के सैन्य अभियानों पर चर्चा करने के लिए महासभा पर आपातकालीन सत्र की जो अध्यक्षता है ना, ये किसने की है? तो देखिए आपातकालीन सत्र की जो अध्यक्षता है ये आपका अब्दुल्ला शाहिद के द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन सी 98 का सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारत ने फरवरी 2022 में युद्ध प्रभावित यूक्रेन से भारतीयों को लाने के लिए जो है किस मिशन के तहत लोगों को निकाला है? तो ये ऑपरेशन गंगा के तहत निकाला है। ऑपरेशन गंगा आपका करेक्ट आंसर होगा। हाल ही में चीन ने सकेतक वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास के क्षेत्रों पर अधिकारों का जो है दावा किया है। यह दावा करते हुए कि ये एक विवादित क्षेत्र है और ये जो वन्य जीव अभ्यारण्य है ना, ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए ये जो आपका सक्तेंग वन्य जीव अभ्यारण्य है यह आपका भूटान में स्थित है। तो भूटान आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी के लिए भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश को चुना गया है? तो देखिए 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की जो मेजबानी के लिए है ना, ये दिल्ली को जो है वो चुना गया है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आया था कि हाल ही में किस देश ने जो है संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक मुक्त व्यापार समझौते यानी एफटीए पर जो है हस्ताक्षर किया है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका ने किया है, लेकिन ऑप्शन में आपका संयुक्त राज्य अमेरिका नहीं दिया गया है, तो ऑप्शन ई आपका करेक्ट आंसर होगा। आर्कटिक की जलवायु की निगरानी के लिए किस देश ने जो अपना पहला उपग्रह है आर, आर्कटिका एम लॉन्च जो है वो किया है? तो देखिए आर्कटिका एम जो लॉन्च है ना, ये रूस का जो है पहला उपग्रह जो है वो लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 300 रन पार करने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन है? तो ये विराट कोहली है। कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की पूर्णता को सुनिश्चित करने के लिए शुरू किए गए अभियान का नाम जो है वो क्या है? तो इसके द्वारा जो अभियान शुरू किया गया है वो हर घर दस्तक अभियान 2.0 को जो है वो शुरू किया गया है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 30 जून 2022 के बाद महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री जो है ये कौन बने हैं? तो महाराष्ट्र के जो नए मुख्यमंत्री है ना ये एकनाथ शिंदे बने हैं। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर किसने जो है हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया है? तो ये केंद्र सरकार के द्वारा जो है वो शुरू किया गया था। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। केंद्र की नई शिक्षा नीति को लागू करने की प्रक्रिया शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो ये आपका उत्तराखंड राज्य बना है। भारतीय राज्यों के राज्यपालों को निम्नलिखित जोड़े पर जो विचार करना है तो राजस्थान के जो आपके राज्यपाल हैं वो कलराज मिश्रा हैं। उत्तर प्रदेश के जो राज्यपाल हैं ये आनंदीबेन पटेल है। उसके बाद जो आपका पश्चिम बंगाल का सत्यपाल मलिक दिया गया है तो ये जो आपका गलत दिया गया है। उसके बाद गुजरात का भी फागू चौहान नहीं है, क्योंकि बिहार के जो है आपके राज्यपाल जो है वो फागू चौहान है। तो केवल एक और दो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि किसने सिंध विजित पर जो है उसका अधिकरण किया है? तो देखिए सिंध विजित पर जो उसका अधिकरण है ना वो आपका नेपियर के द्वारा किया गया है। तो नेपियर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। भारत में प्रथम जनगणना ये जो है किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये 1872 में प्रारंभ किया था लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। वहीं अगर नियमित जनगणना की बात कर ले तो ये आपका 1881 में किया गया था। और वर्तमान में अगर बात कर ले जो आपका 2011 में जो जनगणना हुआ था वो आपका जो है वो पंद्रहवीं जनगणना था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। सुखदेव भगत सिंह तथा राजगुरु को जो है किस तारीख को फांसी दी गई थी? तो ये 23 मार्च 1931 को ये तीनों व्यक्तियों को जो है फांसी दिया गया था। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि महात्मा गांधी द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह के तीसरे सत्याग्रही कौन थे? तो ये आपके बृहदत्त थे। तो बृहदत्त ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। भारत छोड़ो आंदोलन के द्वारा खुफिया रेडियो ये जो है किसने प्रारंभ किया था? तो ये उषा मेहता के द्वारा प्रारंभ किया गया था। मगध शासक बिंबिसार का चिकित्सक कौन था? तो ये जो आपका जीवक था। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो ये इब्न बख्तियार खिलजी था। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो देखिए बिहार के जो प्रथम भारतीय गवर्नर थे ना ये सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा थे। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। संथाल विद्रोह के नेता ये जो है कौन थे? तो संथाल विद्रोह के जो नेता थे ये आपके सिंधु एवं कानू थे। बिहार का चौरी विद्रोह जो है ये किस वर्ष हुआ था? तो ये 1832-33 में हुआ था। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि किस वर्ष जो है उड़ीसा को बिहार से पृथक यानी अलग किया गया था? तो देखिए 1 अप्रैल 1936 को जो है उड़ीसा को बिहार से अलग किया गया था? तो 1936 आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्रथम बौद्ध महासभा ये जो है कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये आपका राजगिरी में आयोजित किया गया था। किस गुप्त शासक ने अपने बड़े भाई की हत्या कर दी थी? तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय ने कर दिया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि वर्धन राजवंश की स्थापना ये जो है किसने की थी? तो ये पुष्यभूति वंश के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध ये जो है किसने स्थापित की थी? तो ये जो आपका मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन ई होना चाहिए, यानी इस क्वेश्चन को जिस भी बच्चे को अगर आंसर पता है वो कमेंट करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि मुस्लिम शासक जिसका साम्राज्य दार उल इस्लाम का एक भाग माना जाता था वह कौन था? तो देखिए बलबन एक ऐसा मुस्लिम शासक था जिसका साम्राज्य दार उल इस्लाम का जो एक भाग माना जाता था, तो बलबन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि इनमें से किसने जो है खलीफा की शक्ति का जो है वो विद्रोह किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है ये आपका खलीफा की शक्ति का विद्रोह किया गया था, तो अलाउद्दीन खिलजी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि तुगरिल खान ने किसके शासनकाल के दौरान जो है वो विद्रोह किया था? तो ये बलबन के शासनकाल के दौरान विद्रोह किया था। सर्वप्रथम किस मुगल शासक ने जो है ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था? तो ये औरंगजेब ने जो है सबसे पहले ब्रिटिश के विरुद्ध जो है वो संघर्ष किए थे। औरंगजेब आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से कौन से सामाजिक सुधार विलियम बेंटिक ने प्रारंभ किया है? तो देखिए सती प्रथा का उन्मूलन ये जो आपका विलियम बेंटिक के द्वारा जो है शुरू किया गया है। इसके अलावा आपका जो है धर्म परिवर्तन के कारण अयोग्यता के प्रावधानों को हटाना ये भी जो आपका विलियम बेंटिक के द्वारा प्रारंभ किया गया है। इसके अलावा ठगों के संगठित गिरोह का दमन ये भी जो आपका जो है विलियम बेंटिक के द्वारा प्रारंभ किया गया है। तो ऑप्शन डी केवल एक, तीन और चार आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अखबारी कागज उद्योग निम्न में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो देखिए अखबारी कागज उद्योग की बात कर ले तो ये आपका नेपा नगर में स्थित है। भारत के प्रथम कोयला खान या ये जो है कहाँ पर खोला गया था, तो खोदी गई थी, तो ये रानीगंज में खोदी गई थी। भारत की जनगणना 2011 के अकॉर्डिंग सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो ये आपकी भील जनजाति है। बिहार राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो ये चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था आ, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो ये आपका कोसी नदी को कहा जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आया था कि बिहार के किस जिले में जो है तेलहड़ कुंड जलप्रपात अवस्थित है? तो ये आपका कैमूर जिले में अवस्थित है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। एशिया की सबसे बड़ी एवं ताज़ा जल वाली गोखुर झील बिहार के कौन सी है? तो ये आपका कनवार झील है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बिहार के किस जिले में सबसे अधिक सोने का भंडार है? तो ये आपका जमुई जिले में है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर कि बिहार के किस जिले को सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है? तो ये भागलपुर को जो है सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है। भारत की जनगणना 2011 के अकॉर्डिंग बिहार में महिला साक्षरता दर क्या रहा था? तो ये आपका 51.50% रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सौरमंडल का प्रधान आकाशीय पिंड कौन सा होता है? तो ये आपका सूर्य जो होता है ना वो सौरमंडल का प्रधान आकाशीय पिंड होता है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि पृथ्वी की आंतरिक परत नीफे के निर्माण में जो है किन तत्वों की प्रचुरता है, तो ये आपका निकेल और फेरम तत्वों की जो है सबसे ज़्यादा प्रचुरता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। भौगोलिक अपरदन चक्र की संकल्पना इनमें से किसने जो है वो प्रस्तुत की थी? भौगोलिक अपरदन चक्र की संकल्पना ये जो है आपका डब्ल्यू एम डेविस के द्वारा जो प्रस्तुत किया गया था, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। गरजने वाले चालीसा, कुद पचासा, चीखने वाली साठा पौने पृथ्वी के जो है किस गोलार्ध में चलती है, तो ये आपका उत्तरी गोलार्ध में चल रहा है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। सारगैसो सागर एक हिस्सा है, तो ये किसका हिस्सा है, तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर का एक हिस्सा है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। भारत और चीन के बीच सीमा रेखा को क्या कहा जाता है, तो ये मैकमोहन रेखा कहा जाता है। राजस्थान में बहुत कम वर्षा होता है, क्यों होता है, तो राजस्थान में मानसून इस क्षेत्र में पहुंचने में जो है असफल रहता है, इसलिए जो है यहाँ पर बहुत कम वर्षा होता है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आया था कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन आपका दिया गया था कि भारत में बाघ परियोजना 1973 में चालू की गई थी, तो ये जो कथन था आपका सही दिया गया था। वर्ष 2022 में राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया है, जिसकी विषय वस्तु यानी थीम जो रहा था वो सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण है, ये जो आपका 2022 का थीम रहा था, तो ये भी कथन आपका सही दिया गया है। बाघ परियोजना बाघों को संरक्षित करने का एक कार्यक्रम है, तो ये भी कथन जो आपका सही दिया गया है, यानी ऑप्शन बी एक दो और तीन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि करेवा ये जो है किस प्रकार की खेती के लिए जो है ये प्रसिद्ध है, तो देखिए ये जो आपका करेवा है ना ये केसर की खेती के लिए जो है वो प्रसिद्ध है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। भारत में कौन सा राज्य जो है थोरियम उत्पादन में अग्रणी है, तो सबसे ज़्यादा जो थोरियम का उत्पादन है ना ये केरल राज्य में किया जाता है, तो केरल आपका करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए मैंने डेढ़ सौ क्वेश्चन का जो है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आंसर की बताया है, तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह का जेन्युइन कंटेंट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.